कि नमस्कर दोस्तो हु सुआः में आघे नजच की वीडियो के अंधर हम बात करों कि किस तरह सी आप नेंचिप चिप के अंदर जो भल्लैप्छ paragraphs के अंदर यो इसके अंदर आ सकते है अपका होस्ट्ग इसके बाद आपका डॉमेनद और अपका प्रिमियम डे़येंस तो काफि सारे उसे के मेरे 5 कमेंट आये थे कि premium DNS को किया सरा से यूज करते हैं तो इसके बारे में अदर हम बात करने वाले हैं तो यह सब के बरहे में जानने के लिए video देखते रही है तो देखे सबसे पहले हम बात करते कि जो आपने मेरे ख्याल से जिदने भी आपको कूपन चाहिए वो सभी कूपन आपने यहाँ पर क्लेक किया हो गए तो नेमचिप के अंदर ब्लेफ्राइड के अंदर आपको बहुत ही चिप में होस्टिंग डॉमेन सब कुछ मिलता है तो देखे अभी भी यहाँ पर डिल स्टार्ट है यहाँ जात है गो टू डिल सेंटर तो वहाँ पर आपको पता से लेगा कि अपकमिंग डिल कौन से है तो जैसे कि यहाँ पर आपको देखे देखा कि यह अपकमिंग डिल यान के अभी जो जिदनी भी डिल थी वह कंप्रेट हो चो कि और करनली जो डिल चरे वह है कि डॉट नेट डॉमेन और इसके बाद प्रेमियम डेनेस तो मैंने जिदनी भी मुझे कूपन जाए वो सभी तो देखे जैसे हमने वहाँ पर आपको यहां पर सभी कूपन देखा देगे इसका मतलब कि मेरे पांस जिदने भी मुझे कूपन जाए वो सभी कूपन है जैसे कि यहां पर आपको लेश्ट दिखा देगी .com.org.net.net.com वोस्टिंग प्लान इसके बाद प्रिमियम डेनेस अब भी कूपन मैंने यहां पर लेके रखें तो आज की वडियो के अंदर हम बात करना है कि की तरह से आपको इसे यूज़ करना है अगर आप इसे पर्चेस करना में किसी पर मिश्टे करता हो तो आपको बाद में प्रोब्लम हो सकता है या तो आपको इसके कॉंटक करना प इसके बाद आपको उष्टिंग पर्चेस करने है तो सिंपल्ल क्या करना अआ है कि देखाए आज की वीडियो के अंदर में एक डूर ने रूम होईन करना है इसके अंतर हम होष्टिंग परस्यक करेंगे और इसके OUTपर हम अपले करेंगे प्रिम्य दिल їх तो सबसे पहले त तो आपको promo code को kofi करना है इसके बाद टेब आपको promo code use करना है तो जिमना पर यहाँ पर इस नाम नाम जहां पर देख लिता हूँ तो आपका domain successful आपके card के अंदर add हो चुके इसके बाद आपको simple view card पर क्लिक करना है और देखिए सबसे पहले तुम्हें आपको बात हो कि आपको जिदें भी आपने coupon purchase किये वो coupon को आपको एक-एक separately जो order करना होगा मेरे खाल से आपको यहां पर देखा है आप single एक ही coupon code यूज कर सकता हो एक बार तो मेरे खालिने भी आपके पांस coupon है वो आपको separately यूज़ करना पड़ेगा तो देखिए हम आपको के cards के अंदर simple आपको यहां पर आपका domain का जो वन्यर सुस करना है इसके बाद auto range आपको off करना है इसके बाद simple जो voice guard आप इसे enable कर देखू कि यह आपके लिए बिल्कुल free है forever के लिए इसके बाद simple जो आपका दूसरा option होगा जो premium DNS जो कि इसके अंदर आप इसे enable करते हो तो आपको यहां पर pay करना पड़ेगा तो आपके पांस coupon code है वो आपको बाद में यूज़ करना है इसके बाद आपको इसे separately purchase करना आपका premium DNS तो वो आपको बहुत ही जान रखना है तो अभी जो हमने coupon code कोपे किया था वो था.net domain का तो domain हमने यहां पर सक्सेफुल सेलेक कर लिया इसके बाद हमने यहां पर one year सेलेक कर लिया इसके बाद simple आपको एक promo code का option होगा वहां पर आपको इसे paste करना है देखिए यहां पर right click किजे इसके आपको apply button पर click करना है तो देखिए हमारा promo code successfully apply होचो का इसके बाद आपको जो आपका total price देखतेगा वह होगा 74.89 रूपेस इसके बाद simple आपको इस order को confirm कर देना है जहसे आप order को confirm करोगे तो जो यह domain है वो आपका हो जाएगा जाने कि जो आपका domain आपका हो जाएगा इसक करना पड़ेगा इसके बाद आपका payment method आपको यहाँ पर select करना है तो आसके वडियो के अंदर हम यूज करेंगे PayPal आप अपने मुतबिक यूज कर सकतो तो अगर दो देखिए इसके अंदर आपके पांस international debit card होना जरूरी है बाद save आपको दिखा देखा कि save the configuration about my default payment setting क्योंकि आपको इसके अंदर बहुती बार check out करना पड़ेगा तो आपको इसे save करना है इसके बाद simple आपको continue बटन पर क्लिक करना है इसके बाद आपका final step है आपको देखा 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 चेक आप PayPal तो simple वहां पर आपको देखा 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 जो मैं PayPal का email लिख लिए इसके बाद यहां पर में लिख लेता हूँ PayPal का password कि हमारा order successfully pledge हो सुका है आपको यहां पर देखा देखा थांक्यू for your purchase इसके बाद simple आपको करना किया हम आपको जाना पड़ेगा फिर से name chip पे और इसके बाद आपको आपके dashboard करना कि क्या आपका domain आया या नहीं तो account इसके बाद आपको dashboard में जाना है और वहां जा कि आपको चेक करना कि जो अपने recently domain purchase किया है .net वो आया या नहीं देखिए आपको यहां पर देखा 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 होस्टिंग रडार.net हमारा domain successful हमने purchase कर लिया है इसके बाद make sure आप अपना एक पर Gmail चेक कर लिए क्योंकि मैंने पिछले देखा थ है तो मैं भी आपके email के अंदर आया होगा जो email आचो का है नेमशेव के तरफ कि आपका order successfully confirm हो चोगा है बाद आपका आगे का काम होता है कि आपको इसके अंदर hosting add करने है अब देखिए मैंने इस आपको क्यों बता है क्योंकि आपको सबसे पहले domain purchase करना है इसके बाद आप इसके अंदर आचो कि इसके अंदर देखिए आपको यहां पर देखे देगा statler plus plan जो कि मैं इस hosting का यूज करने वाला हूँ इस domain के साथ तो simple आपको इसके सामने इसका प्रोमो कोड होगा इससे आपको कोफी करना है कोफी कर लिए इसके बाद आपको जाना पड़ेगा फिर inрахाना स्कूब बने वह तो इसके अंदर आपको जाने के बाद आपको यहां पर शूर्ष करना एन्योलि और इसके बाद आपको जाना है कि मैं आशके वाद डिक लिए उसके करना हो लिए वाला प्लोन तो देखे आप आपको इह हो सकते आपको इससोस करना है तो मेरा यह है तो simple में आपको तो simple यहांपर मुझे add to card पे क्लिक करने पड़ेगा वहाँ पर klik रहेगा तो आपको यह पूसेगा कि क्या आपके पांस जो आप इसके साथ ब्री डॉमेन पाना चाहते हो आप डॉमेन पर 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 जाना हो जाता हो यह तो आपके पांस दो नेमचिप का डोमेन है तो आपको यहां पर क्लिक करना है simple user io1 with namechip तो इसके बाद आपको वहाँ पर जाना हो रहा हो देखिए यहां पर देखा देखा कि here is the list of namechip domain तो मैंने आपको पहले बता है इस तरह से कि domain अगर आपने पहले purchase करके रखा है तो आपको बहुत ही आसान होगा देखिए simple आपको select कर लेना है जो कि आपने recently domain purchase किया था .net domain तो simply मैंने देखिए domain को select कर लिया इसके बाद आपको continue बटन पर क्लिक करना है hosting plan successful इसलिए हो चुका है one year के लिए जिसके अंदर में unlimited website host कर सकता हूँ तो simple देखिए इसके बाद इसके भी आपको auto renew आप करना है तूकि हम इसे auto renew नहीं करोना चाहते है इसके बाद आपको इस बाद भी यहाँ पर एक coupon code का option दिखा देगा वहाँ पर आपको आपका coupon जो आपने coffee किया था वो paste करना है इसके बाद आपको apply button पर क्लिक करना है तो आपका जो coupon code successfully apply हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर मेरे खाल से 3030 में जो 344.78 रुपे इसके बा आपको आपका password करना है और आपको यहाँ पर check out करना है मैं आपके पांस आदेगा thank you for your purchase इसके बाद simple आपको जाना पड़ेगा फिर से namechip.com पे और इसके बाद फिर से आपको आपके account के अंदर जाके dashboard में जाना है और आपको चेक करना कि क्या आपका hosting जो आपने recently purchase किया है तो देखे आपको यहाँ पर देखे देगा कि आपके domain के सामने देखे देगा एक new option इसके बाद इसके अंदर है आपका unlimited website वाला hosting plan जो कि हमने recently purchase किया है इसके बाद आपको आगे का का होगा आपको फिर से जाना पड़ेगा आपके coupon के अंदर इसके बाद है कि इसके बाद आगे का काम होगा और जो बहुती बार using comments करके पूछ रहें कि premium dns का आपको कैसे यूज करना है तो simple आपको देखे देगा premium dns तो इसके सामने इसका coupon code है इससे आपको copy करना है कोफी करने के बाद आपको जाना पड़ेगा फिर से nameship.com पे और वहाँ जाके आपको इसके बाद product के अंदर आपको सूस करना है आपका premium dns तो देखिए security के अंदर जाना है वहाँ जाके आपको premium dns पर क्लिक करना है और simple आपको इससे one year के लिए सिलेक करना है जैसे आपको आप वहाँ पर क्लिक करना है तो आपके पांस option होगा कि आपका domain दिखा देगा simple आपको select domain पर क्लिक करना है तो जो आपका premium dns वो यूस होगा आपके hostingradar.net के साथ इसके बाद आपको simple continue button पर क्लिक करना है confirm order पर वहाँ पर आपको फिर से देखा देखा आपका जो प्रोमो कोड का option वहाँ पर आपको आपका प्रोमो कोड पेस्ट करना है apply पर क्लिक करना है तो जो आपकी original price मिस हो आपको discount मिलते है वो बहुत अच्छा discount आप देखिए यहाँ पर था 300 के ऊपर वहाँ पर हो गया 62 सिंपल आपको confirm order पर क्लिक करना है तो फिर से से प्रोसेस के अंदर आपका PayPal ओपन होगा और आपको यहाँ पर चेक आउट करना है तो होने के बाद यहाँ पर लेख होगा thank you for your purchase जिसकी पहले लिखा था इसके बाद सिंपल आपको जाना है फिर से नेमचिप पे और इसके ब आपको देखा देगा जो dashboard के अंदर आपका domain लेकिन इसके अंदर आपको देखिए product के सामने एक security lock हो गया होगा देखिए आप आपको देखेतेगा और इसके बाद हम बात करते कि premium DNS का work क्या होता है अब देखिए वह आपकी website को always online रखता है secure रखता है और तो दूसरे जान के लिए तीन जो product in-up थे इसके बाद simple आपको mail आएगा अब देखिए यहां पर आपके पांस देखिए बहुत सारे mail आ चुके है इसके अंदर आपको mail होगा कि देखिए यहां पर आपका जो hosting का होगा कि your hosting account detail for hosting radar.net इसे आपको open करना है तो देखिए इस email के अंदर आपके cpanel access की पूरी information है आपको यहां पर दो security इसे में आपको नहीं दिखा सकता कि क्या का information लेकिन इसके अंदर आपका cpanel का URL है और इसके अंदर आपका username और password है बस simple तो simple देखिए यह आपका cpanel का login इसके बाद यहां पर यह हमारा username है और नेमचिप के अंदर आप अपने username चैन्स कर सकते हो बात में अलाइव करके तो यह बहुत बहुत अच्छे बात हो सकते है simple मैं login बटन पर क्लिक करता हूँ तो हमारा cpanel देखिए यहां पर को देखेता है कि cpanel हमारा open नहीं हुआ तो इसे एक बार हम ट्राय कर लेते हैं कि क्या होता है अब देखिए हमारा cpanel successfully open हो चुका है यह जो unlimited website वाला cpanel है तो simple में जाओंगा सबसे पर हम चेक करेंगे addon domain पर क्योंकि मैंने इस बार पर्चेस किया है unlimited hosting वाला यानकी unlimited website वाला प्लान तो जी हां यहां पर किसी भी परकार की limitation नहीं है अगर आप पर्चेस करता हो पहरा वाला प्लान तो इसके अंदर आप तीन ही website कर सकते हो यह unlimited वाला तो इसके अंदर आप अपनो आपकी जिदनी आप एड करना चाहते हो इसके अंदर किसी भी परकार की जो limit नहीं है तो यह होग यह हमारा hosting plan setup simple file manager पर जाते है और चेप करते कि क्या हमारा domain propagation complete हुआ या नहीं इसके बाद इसके बाद आपको डिलर बटन पर क्लिक करना है कि इसके बाद आपको सिंपल फाइल पर जाना है वहां जाके आपको इसके बाद हम विजिट करते हैं हमारी website यान की विजिट कर लेते हैं सिंपल यहां पूझे लिखना पड़ेगा hosting इसके बाद रडार डॉट नेट और एंटर तो देखिए अभी भी हमारा domain propagation के अंदर है क्योंकि email के अंदर भी यहीं लिखा था आपको दिखा देगा इसके बाद हम बात करते कि आपको premium DNS की तरह से यूज करने हैं तो यह सभी करने के बाद सिंपल आपको जाना पड़ेगा आपके account में इसके बाद dashboard में वहां जाकि सिंपल आपके domain के सामने अगर जिस domain के अंदर आपने premium DNS एड़ करके तक है अगर इसके अंदर आपको premium DNS एनेबल करना है अगर आप जो particular domain के लिए परसेज करते हो तो मेरे खाल सबको इसे इनेबल करने की जुरूद नहीं पड़ेगी लेकिन आपको देखिए एक drop-down का arrow देखा देगा इस पर आपको क्लिक करना है तो आपको पता चलेगा कि जो आपका premium DNS है वो already on है आपके domain के अंदर जो की expire होगा November 2019 के अंदर देखिए यह आपको देखे देगा इसका बेन फिन में आपको पहले बता दिया कि आपकी website always online रहती है किसी भी परकर का इसके अंदर इंटरब नहीं हाता है compare to basic DNS तो यह सभी बाते हैं तो अभी हमारा domain propagation के अंदर है लेकिन थोड़े के बाद यह हमारा domain जो करने हो जाएगा आपको फ्रिक्वेंटली इसे प्राइबर वीडो में या तो आपकी न्यू ब्राजर के अंदर चेफ करता रहे ना जैसे आपका domain कनेक होगा तो आपकी website यहां पर लाइव हो जाएगी और इसके बाद अच्छी होस्टिंग आप यूस कर सकते हो तो बस आसके वडियो यहीं तक था आशरक वडियो बहुत आपको पसंद आया हो पसंद आया तो वडियो को लेको शेर कर देजिए साथ साथ मरेशन को सब्सक्राइब करता कि आपको ऐससे हेलफुल वीडियो मिलते रहे थांक्यो रोशिं देशरियो